नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका SSC learning point by Singh sir. आज हम करेंगे 2 दिसंबर 2020 की Shift-1 के पेपर, ठीक है। 15 क्वेश्चन हो गए टोटल, और ये 15 क्वेश्चन ही क्यों आ रहे हैं इसका भी रीजन आपको वीडियो के बीच में मिल जाएगा। चलो फिर स्टार्ट करते हैं बिना देरी किए हुए। श्रीमती शर्मा ने इतने मीटर कपड़ा अपनी बड़ी बेटी के लिए, इतने मीटर छोटी बेटी के लिए, 8.5 मीटर कपड़ा पति के लिए और इतने कपड़ा खुद के लिए खरीदा। उन्होंने कुल कितना ड्रेस मटेरियल खरीदा? अब देखो पहला सवाल था, काफी आसान सवाल मिल गया आपको। क्या करना था, सबको जोड़ना था। 6.75 हो गया, 8.57 हो गया, 7.83 हो गया। अब यहाँ पर देखो जोड़ने से पहले एक बार ओरल देख लिया करो कि 7 6 13 7 20 28 हो रहा है, यानी कि 28 हो रहा तो ये तो नहीं हो सकता ना, 28 तो नॉर्मली आ गया, और ऑप्शन मिल जाते तो कट जाती हैं चीजें। तो 5 5 10 20 हो गया, यहाँ से लगा दो, 5 हो गया, 5 5 10 7 17 और 8 25 हो गया, यहाँ से लगा दो 7 2 9 9 7 16 6 22 और 8 30 आंसर। अगला सवाल, एक घड़ी के मिनट वाली सुई की लंबाई इतनी है, 10 मिनट में मिनट वाली सुई द्वारा तय की गई दूरी क्षेत्रफल बताना। देखो सिंपल सी बात है, एक मिनट में एंगल कितना बनता है, 6 डिग्री का, 10 मिनट में कितना बनेगा, 60 डिग्री का। अब फार्मूला आपको पता ही है, पाई आर स्क्वायर थीटा बटे में 360 हो गया। आर का मान कितना हो जाएगा, पांच दूनी दस, पांच एकम पांच, पांच दूनी दस हो गया, बाईस बटे में सात कर देंगे, इधर हो गया इक्कीस इक्कीस एम चार सौ इकतालीस बटे में चार इंटू में साठ बटे में तीन सौ साठ हो गया। तो जीरो से जीरो छह रंग छत्तीस हो गया, दो दूनी चार हो गया, दो दो एकम दो, दो एकम दो हो गया, इधर करेंगे तीन एकम तीन, तीन चौकू बारह, तीन सत्ते इक्कीस हो गया, तीन दूनी छः हो गया, सात दूनी चौदह, सात एकम सात हो गया, इधर करेंगे तो टू थ्री वन अपॉन में फोर हो गया, चार पंजे बीस हो गया, चार सत्ते अट्ठाईस, चार पंजे बीस आंसर। अगला सवाल, अब ये थोड़ा फास्ट चलेगा, रीजन क्या है कि मैंने 45 के 45 सेट आपको पूरे भी मतलब पूरा क्या पूरा सॉल्व करवा दिया, उसके बाद देखा कि रिकॉर्डिंग बटन ही ऑन नहीं थी, तो बहुत बड़ा धोखा हुआ है मेरे साथ। <laughs> कोई बात नहीं। किसी काम को 10 पुरुष 10 दिनों में कर सकते हैं, उसी काम को 10 दिनों में समाप्त करने के लिए 12 महिलाओं की आवश्यकता होती है। यदि 8 पुरुष 6 महिलाएं मिलकर करें तो काम, देखो सिंपल सी बात है, आपको इसका बेसिक क्लियर है ना, तो आपको केवल डायरेक्ट लिखना है पी अपॉन में एम। अब देखो 10 से 10 कैंसिल आउट हो गया होगा, 2 छक्के 12, 2 पंजे 10। अगर आप इस तरीके से लिख के दिखा रहे हैं तो आपको भैया नंबर उतने ही मिलेंगे जितने एग्जाम में वो देगा, और इतना लिख के दिखा रहे तब भी उतने ही मिलेंगे। तो आपको इसके पीछे भागना है कि किसमें टाइम बच रहा है। तो इस तरीके से ये आ गई इफिशियंसी। अब टोटल वर्क लिखेंगे तो 10 पुरुष 6 एफिशिएंसी से 10 दिन काम किए, ये टोटल वर्क आ गया। अब किसको करना है, 8 पुरुष को गुणे में 6 कर देंगे, प्लस की 6 महिलाएं 5 हो गया, तो 8 छंग 48 हो गया, 6 पंजे 30 हो गया, यानी कि कुल मिलाकर कितना हो गया 78 हो गया। 13 छक 78 होता है तो इधर 100 हो जाएगा, 100 बटे में 13, 13 सत्ते इक्यानवे, आंसर आ जाएगा 9 बटे में 13। अगला सवाल, एक खेत में 1.4 मीटर त्रिज्या वाला इतना मीटर गहरा गड्ढा खोदा जाता है, खोदने पर प्राप्त मिट्टी में इतने एक प्लेटफॉर्म बनाया जाता है। ठीक है भैया, देखो दोनों का वॉल्यूम बराबर कर दो, पाई आर स्क्वायर एच बराबर क्या हो जाएगा, एल बी एच हो जाएगा, बस बात खत्म। इतना ही सरल सवाल था। आर स्क्वायर का मान चौदह हो जाएगा, चौदह चौदह हम एक सौ छियानवे हो गया, यानी कि वन नाइन सिक्स, और पॉइंट कितने के बाद आ जाएगा, दो के बाद। एच का मान कितना हो गया, पाँच हो गया, बराबर में हो जाएगा दस गुणे में आठ गुणे में एच हो गया। और सबसे बड़ी बात ये थी कि ऊपर से छाले भी थे। अब छाले होने के बावजूद भी ये वीडियो मुश्किल से रिकॉर्ड होता है, एक तो ऊपर से रिकॉर्ड नहीं हुआ है, तो बहुत धोखा हुआ मेरे साथ, तो आज तो बहुत ही अफसोस हो रहा है। अब यहाँ पर देख लेते हैं जो कुछ कटेगा, तो सबसे पहले तो पाँच दूनी दस हो गया, फिर इधर करेंगे तो ये ग्यारह हो जाएगा, फिर उसके अलावा यहाँ से चार दूनी आठ हो गया, चार चौको सोलह हो गया, चार नेम छत्तीस हो गया। अब तो कुछ कट नहीं रहा है या कट रहा है भाई, सत्तू सत्तू उनचास, यानी कि सतहत्तर बटे में दो बटे में सौ बराबर में एच हो गया। तो ये कैंसिल आउट, ये कैंसिल आउट, ये कैंसिल आउट, क्योंकि सतहत्तर तो हो नहीं सकता, अभी दो से भाग करना था, आंसर लगा दो। बाकी दो तीन छः हो गया और बचा कितना है एक, दो अट्ठे सोलह हो गया, दो पंजे दस हो गया। अब यहाँ पर आप ये सोच रहे होंगे कि पॉइंट वॉइंट कहाँ चले गए, भैया सेंटीमीटर में हमने चेंज नहीं किया क्योंकि उसकी जरूरत नहीं है, ऑप्शन नहीं चाह रहा। अगर ऑप्शन चाहेगा तो वो इस तरीके से लिख के देना, इस तरीके से अगर आप मुझे लिख के लिख के देगा तो मैं क्यों करूंगा भाई, इस तरीके से लिख दे पूरा और पॉइंट थ्री एट फाइव लिख दे, तब तो हम पॉइंट को वैल्यू देंगे, यहाँ कोई ज़रूरत नहीं है। अगला सवाल, एक व्यक्ति इतने मीटर लंबे इतने मीटर चौड़े, देखो पिछले भी शिफ्ट में इस टाइप का करवा चुके थे, मैंने बताया था कि अगर आपको टाइल ऐसे भी बराबर बराबर रखने हैं, ऐसे रखने हैं और आपको चौड़ाई में भी कमरे में बराबर रखने हैं, तो आपको इन दोनों को एलसीएम सॉरी एचसीएफ लेके वो भुजा निकालनी पड़ेगी, जिससे कि वो टाइल बराबर बराबर दोनों साइड से आप पूरा कमरे में लगा सकें। तो यहाँ पर एचसीएफ निकालना था, एचसीएफ निकालना था, अब जरूरी नहीं कि वहां से निकालने बैठो, ऑप्शन दिए गए हैं क्योंकि हमसे भुजा पूछी गई ना कि टाइल की संख्या, उस क्वेश्चन में टाइल की संख्या। तो सबसे पहले तेईस को पकड़ते हैं, तेईस को पकड़ा तो तेईस दूनी छियालीस दो, यानी कि तेईस एकम तेईस, ये तो ये तेईस दूनी छियालीस ये कट गया, ठीक है। लेकिन इसको देखते हैं तेईस दूनी छियालीस दस बच गया, एक सौ सात ये नहीं कटेगा। आप वैसे भी अगर ऑप्शन चेक करते हैं ना तो इन दोनों में करते, रीजन उसके पीछे आपको पता है इक्कीस है, उधर इक्कीस दूनी बयालीस लिख दिया। अब दो वाला तो हो नहीं सकता क्योंकि यहाँ पर कहीं दिख रहा है इवन नंबर नहीं दिख रहा ना, तो काट दो। बाकी आप अगर एचसीएफ निकालना चाहते हैं तो फिर फोर एट थ्री अपॉन में हंड्रेड करेंगे, फाइव सिक्स सेवन अपॉन में हंड्रेड करेंगे। अब जब एचसीएफ निकालना तो ऊपर वाले का एचसीएफ नीचे वाले का एलसीएम आ जाएगा, तो इनके इनमें हम मल्टीपल चेक करना पड़ेगा, यानी कि यहाँ से करते तो इक्कीस दूनी बयालीस, इक्कीस तिया तिरसठ, इधर करते तो इक्कीस दूनी बयालीस हो गया, बचा कितना है चौदह, तो इक्कीस सत्ते एक सौ सैंतालीस। अब देखो दोनों में कॉमन क्या है, इक्कीस है, तेईस और सत्ताईस में कुछ कॉमन तो नहीं है, तो एच सी एफ क्या आ गया होगा, इक्कीस आ गया होगा। तो इस तरीके से कर लिया करो, आसानी से आ जाता है। चलो फिर अगला सवाल। एक कक्षा में 48 विद्यार्थी हैं, कक्षा के 32 लड़कों का औसत भार इतना केजी है और लड़कियों का औसत भार इतना केजी है, पूरी कक्षा के विद्यार्थियों का औसत भार कितना होगा। तो यहाँ पर देखो बॉयज और ये हो गई गर्ल्स, ये बॉयज अगर 32 हो गए तो ये कितने बचे, 16 बचे, इनका रेशियो 16 दूनी 32 हो गया। हमने मान लिया हमारे पास इतने ही बच्चे, एवरेज का मतलब प्रत्येक होता है। अब लड़के कितने थे हमारे पास, दो थे, यानी कि पचास दशमलव दो पाँच गुणे में दो, इधर कर देंगे पैंतालीस दशमलव एक पाँच गुणे में हो गया एक। अब इनमें तीन का भाग करना पड़ेगा तभी तो एवरेज आएगा। तो यहाँ पर करेंगे तीन एकम तीन हो गया, तीन छह अठारह हो गया, तीन सत्ते इक्कीस, तीन पंजे पंद्रह हो गया। इधर करेंगे तीन एकम तीन, पंद्रह तीन पैंतालीस हो गया, तीन पंजे पंद्रह हो गया। इनको करेंगे दो पंजे दस, दो सत्ते चौदह, एक पंद्रह हो गया, सोलह दूनी बत्तीस और एक तैंतीस हो गया। इसमें पंद्रह दशमलव जीरो पाँच जोड़ देंगे तो आंसर आ जाएगा forty eight point five five. अगला सवाल, एक कार ग्यारह घंटे तक चलती है, पहले 100 किलोमीटर तक कार की निश्चित चाल से चलती है, उसके बाद शेष 280 किलोमीटर की दूरी तय करके करने के लिए कार की चाल इतनी बढ़ा दी जाती है, 100 किलोमीटर की दूरी तय करने में उसका समय बताना है। अब यहाँ पर देखो 100 जा रहा था और इधर 280 जा रहा था, उसमें लग रहे थे 11 घंटे। यहाँ पर एक्स स्पीड थी, यहाँ पर एक्स प्लस का 15 हो गया। अब हम यहाँ पर ऐसे नहीं करेंगे, हमें ऑप्शन में किसका मान दिया गया था, 100 का, यानी कि यहाँ पर टाइम दिया गया होगा, इसके लिए कितना, टी बराबर में 4, तब स्पीड कितनी आ जाएगी, 25 आ जाएगी। यहाँ पर स्पीड कितनी बन जाएगी, 25 और 15 40 बन गया, तो यहाँ पर टाइम कितना आ जाएगा, चार सत्ते अट्ठाईस, यानी कि सात चार ग्यारह हो गया, आंसर लगा दो। अब इन्हीं दो ऑप्शन से आपको चेक भी करना था, ऐसा नहीं है आप किसी से भी कर लेते, क्योंकि देखो 7 से 100 में भाग जाएगा नहीं, 3 से 100 में भाग जाएगा नहीं, तो यही दो ऑप्शन बचे थे, इसी से चेक करना था। बाकी तो क्वाड्रेटिक बनेगी फिर, या तो क्वाड्रेटिक बना लो। अगला सवाल, एक व्यक्ति ने अपनी धनराशि के एक तिहाई भाग को इतने परसेंट, एक चौथाई भाग को इतने परसेंट की शेष धनराशि को इतने के लाभ साधारण ब्याज पर निवेशित किया, उसका वार्षिक साधारण ब्याज इतना है, तो कितनी धनराशि निवेश की। सिंपल सी बात है कि एक बटे तीन, एक बटे चार का एलसीएम, यानी कि एक बटे तीन लिखा है, एक बटे चार बोला है, तो इन दोनों का एलसीएम बारह, राशि इतनी हो गई। एक, एक इसका एक बटे तीन करेंगे चार हो गया, ये एक बटे चार करेंगे तो चार तीन बारह, चार तीन सात पाँच बच गया। अगर हम चार पर देखते तो तीन दूनी छह सात बटे में दो। अब यहाँ पर देखो राशि तो हमें चार पता लगी, बटे में सौ भी तो आता, तो इसको अंडरस्टूड रखो अपने दिमाग में। सात दूनी चौदह एक पंद्रह बटे में दो हो गया, इधर करेंगे तो ये आठ परसेंट हो गया। अब हमें आठ परसेंट इनका सबका पता लग गया, अब इनको सबको हमें क्या करना पड़ेगा, जोड़ना पड़ेगा। तो सात चौक अट्ठाईस हो गया, पंद्रह तीन पैंतालीस हो गया, इधर आठ पन्ना चालीस दूनी अस्सी हो गया, बटे में दो हो गया, और हंड्रेड लिख लो यहाँ पर। ठीक है, यहाँ पर पाँच आठ पाँच तेरह के तीन हासिल लगा एक हो गया, तीन चार तीन सात आठ सात पंद्रह, एक सौ तिरपन बटे में दो गुणे में सौ हो गया। इसी का मान दिया गया था एक सौ तिरपन गुणे में दो, सॉरी बटे में दो गुणे में सौ, इसका मान दिया गया था हमको वन फोर सेवन नाइन। हमें निकालना था किसका, बारह का मान निकालना था। अब ये बताओ, ये जो नीचे वाला ये तो हटके ऊपर चिपक जाएगा, अब बारह का मान इसलिए निकाला क्योंकि हमारे पास टोटल राशि बारह थी, इसलिए यहाँ पर नाइन कर लो। अब यहाँ पर पूरी कैलकुलेशन से अच्छा है नौ दूनी अठारह, अठारह दूनी छत्तीस, हमें छह चाहिए तो तीन में किसका गुणा करें कि छह मिल जाएगा। केवल ऑप्शन में एक ही दिख रहा था, दो का गुणा करने पर हमें मिल जाएगा। बाकी आप पूरी कैलकुलेशन करते रहें, ऐसे ही टाइम वेस्ट होगा। ठीक है, अगला सवाल, यदि बाईस सौ की धनराशि को अर्धवार्षिक चक्रवृद्धि रूप से होने वाली ब्याज की गणना के आधार पर बारह परसेंट वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज से दो वर्षों के लिए निवेश किया जाता है तो दो वर्ष पूर्व पूरे होने पर कितनी धनराशि प्राप्त होगी। अब यहाँ पर देखो सिंपल सी बात है, आपको अगर दो साल की इफेक्टिव रेट निकालनी हो तो ये फार्मूला होता है चक्रवृद्धि ब्याज में, बिल्कुल। अब अर्धवार्षिक बोल दिया तो रेट तो हमारी छह परसेंट हो गई। अब दो साल का टाइम है और दो साल में छह छह महीने की क्या स्लैब बनेगी, चार, अल्टीमेटली चार वर्ष का करना है, तो हम इसमें छः छः के साथ ये एक बार फार्मूला लगाएंगे, एक बार ये, यानी कि ये दो साल के साथ ये दो साल के साथ, तो छः छः बारह और छह छह छत्तीस, बारह दशमलव तीन छः, इधर भी बारह दशमलव तीन छः। अब वही फार्मूला एक बार इनके साथ लगाएंगे तो ये आ जाएगा, इनको तो जोड़ देंगे तो बहत्तर, बारह दूनी चौबीस दशमलव सात दो हो गया, प्लस का बारह दशमलव तीन छः गुणे में बारह दशमलव तीन छः बटे में हो गया सौ। अब यहाँ पर देखो आपको ऐसा तो नहीं है फिक्स करना पड़ेगा, यहाँ पर देखो चौबीस लिखा है। अब मान लो अगर ये पॉइंट नहीं होते, बारह बारी में एक सौ चवालीस होता, पॉइंट वन फोर फोर आ जाता, तो पॉइंट वन फोर फोर एक करना, चार दो छः हो गया, सात छः ग्यारह हो गया, यहाँ से लगा एक पाँच एक छः हो गया, दो हो गया, यानी कि छब्बीस दशमलव एक छः आया। अब इसी पर काम कर लो तो बाईस सौ का एक सौ छब्बीस दशमलव एक छः निकाल लेते हैं, समझ रहे हो ना। देखो यहाँ पर छब्बीस ही रहने दो, एक ये हटा दो, कैलकुलेशन क्यों बढ़ानी है। देखो अब ये बात समझ गए ऐसा क्यों किया एक सौ छब्बीस, भाई पूरा हमने ये निकाला है, जो भी ब्याज आता है निकल के वो परसेंटेज में आता है और हंड्रेड पर काम चलता है। ये प्रिंसिपल इसमें परसेंटेज जोड़ दिया, हमारा अमाउंट बन गया, अमाउंट हमसे पूछा गया, तो ये दो जीरो चले गए। बाईस छक्का एक सौ बत्तीस हासिल लगा तेरह हो गया, बाईस दूनी चवालीस और तेरह सत्तावन हासिल लगा पाँच हो गया, बाईस एकम बाईस और पाँच सत्ताईस हो गया, सत्ताईस बहत्तर से थोड़ा ज्यादा आएगा, सत्ताईस बहत्तर से ज्यादा आएगा, यानी कि ये तो चला गया तैंतीस है, पचपन चला गया, छियासठ चला गया, आंसर। अगला सवाल, बाकी आप सोचते रहो जो भी सोचना है। एक प्रतियोगी परीक्षा में दो सौ प्रश्न है, सविता ने पहले डेढ़ सौ प्रश्न में से सत्तर परसेंट प्रश्नों के सही उत्तर दिए, पूरे में उसे साठ परसेंट चाहिए, पचास में कितने किए। तो देखो सिंपल सी बात है, एक सौ पचास और पचास इनका रेशियो करेंगे तो पाँच एकम पाँच, पाँच तीन पंद्रह। अब इसमें से एक सौ पचास में सत्तर किए, पूरे में साठ चाहिए, हमें ये निकालने थे, इनका डिफरेंस करेंगे तो ये दस, एक बराबर में दस तो तीन बराबर में तीस हो गया। और आपको एलिगेशन में पता है एक ज्यादा होता तो दूसरा कम होता है, एक ये बताओ ज्यादा हो गया तो ये कम होगा, ये कितना आ जाएगा साठ माइनस का तीस, आंसर हो गया तीस परसेंट। अगला सवाल, एक वस्तु को इतने इतने की दो क्रमिक छूटों के बाद इतने में बेचा जाता है, वस्तु का क्रय मूल्य एक हजार है, इसे अंकित मूल्य पर बेचा जाता है तो अर्जित लाभ बताना। सिंपल है भाई, एक्स पे पंद्रह परसेंट की छूट का मतलब पचासी परसेंट में चीज दे दी, पच्चीस परसेंट का छूट का मतलब पच्चीस चौकू सौ यानी कि तीन बटे चार में दे दी, और seven nine six eight seven five upon में थाउजेंड हो गया। यहाँ से ये हमने मार्क प्राइस माना है, उसके बाद ये निकल के आएगा। तो इधर सबसे पहले तो इसी से निपटा दो इसको, यहाँ से तीन दूनी छः, एक बच गया, तीन छः अठारह, तीन पंजे पंद्रह, तीन छः अठारह, तीन दूनी छः, तीन पंजे पंद्रह, ये पाँच एक सात हो गया, यहाँ पर पचम पच्चीस हो गया, पाँच तीन पंद्रह, पाँच एकम पाँच, पाँच दूनी दस, पचम पच्चीस, सत्रह तिया इक्यावन हो गया, दो बच गया, सत्रह एकम सत्रह, चार बच गया, सत्रह दूनी चौंतीस, आठ बच गया, सत्रह पना पचासी हो गया, ये हंड्रेड से हंड्रेड चला गया। तो यहाँ पर x बराबर यानी कि mark price three one two five into में फोर आ गया। हमें ये पता था कि क्रय मूल्य हमारा इतना है, इसको यहाँ से कुछ गलत कर दिया ना, अच्छा हाँ ठीक है, यहाँ पर एक जीरो और बढ़ा लो, ये यहाँ पर एक जीरो कम रह गया था, वही हम कहें कि ये बन क्या रहा, तो ये इधर बढ़ा देंगे, तो इधर करेंगे तो चार दूनी आठ हो गया और चार पंजे बीस, डबल जीरो आ जाएगा, तो पच्चीस एकम पच्चीस कर देंगे, इधर कहिया तो पच्चीस एकम पच्चीस और बचा छः, पच्चीस दूनी पचास, पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस, प्रॉफिट कितने का हो गया, पच्चीस परसेंट का। अगला सवाल, एक व्यक्ति प्रति एक हजार की दर से कुछ अलमारियां प्रति तीन सौ की दर के कुछ कुर्सियां खरीदने के लिए इतने खर्च करता है, वह दोनों ही वस्तुएं खरीदता है। यदि अधिकतम संभावित कुर्सियों में कुर्सियां खरीदी जाती हैं तो अलमीरा की संख्या कुर्सियों की संख्या के बीच अनुपात क्या होगा। ये सवाल पूरा ऑप्शन बेस्ड है, ठीक है। ये एक हजार हो गया, तीन सौ हो गया। अब ऐसा यहाँ पर सम आएगा ऑप्शन रखने पर कि ग्यारह हजार का मल्टीपल होगा ये वाला। तो यहाँ पर सबसे पहले एक गुणे में पंद्रह, तो पंद्रह तिया पैंतालीस और एक हजार जोड़ेंगे यानी कि पचपन सौ हो गया, ये मल्टीपल आ गया, तो ये आंसर हो गया, क्योंकि उसने संभावित पूछा है। उसके अलावा आप सारे ऑप्शन चेक करेंगे, यहाँ पर एक का फिर दस का रखेंगे तो तीन हजार, एक हजार, चार हजार, ये मल्टीपल है, नहीं है तो कैंसिल कर दो। फिर यहाँ पर दो रखेंगे दो हजार बन गया, पांच रखेंगे पंद्रह सौ यानी कि पैंतालीस सौ हो जाएगा, ठीक है, ये भी नहीं हो सकता। फिर तीन रखेंगे तीन हजार, दस रखेंगे तीन हजार, छह हजार, ये भी मल्टीपल नहीं है, ठीक है। बाकी आप देख लेना, बाकी अगर थोड़ा बहुत कैलकुलेशन में कुछ हुआ हो देख लेना, मैं नहीं होगा। किसी धनात्मक संख्या में जब सत्रह जोड़ा जाता है तो वह उस संख्या के व्युत्क्रम के चौरासी गुने के बराबर हो जाती है, वह संख्या कौन सी होगी। अब एक चीज देखो, ये ऑप्शन में से हम वही चेक करेंगे जो चौरासी में भाग चला जाए। कहने का मतलब है एक संख्या में सत्रह जोड़ा जाता है और तो वह वह संख्या की चौरासी गुना हो जाती है, यानी कि जो संख्या है वो चार से कटनी चाहिए, चार से कह रहा हूँ, ऑप्शन में जो भी मानोगे उससे कटनी चाहिए। छह से कट रही है, बिल्कुल कट रही है, पांच से नहीं कटेगी, तीन से कट जाएगी, यानी कि ये ऑप्शन हमको मिल गए। लेकिन आप यहाँ पर वैल्यू पुटिंग करके देख लो, सत्रह छह तेईस किया, तेईस आने के कोई चांस है नहीं है। आपने चार रखा, सत्रह चार इक्कीस, इक्कीस चौक चौरासी हो रहा, तो इधर भी एक बटे में चार गुणे में चौरासी, ये इक्कीस हो गया, सेटिस्फाइड आंसर। अगला सवाल, अब ये सवाल देखो बहुत बढ़िया है ना, इसको देखते ही छोड़ना है, बाद में करना जब टाइम बच जाए। एक दुकानदार एक डीलर से 50 केजी शक्कर खरीदता है, उसमें से वह 5 केजी खुद के उपयोग के लिए रख लेता है और शेष को वह एक निश्चित मूल्य पर बेचने का प्रयास करता है। 15 केजी शक्कर वह तय मूल्य पर बेचता है, उसके बाद वह उस मूल्य पर 10% की छूट देते हुए 10 केजी शक्कर इस छूट के साथ बेचता है। अंततः वह छूट वाले मूल्य पर 25% की अतिरिक्त छूट देते हुए बची हुई शक्कर भी बेच देता है। पूरी शक्कर बेचने के बाद उसे कुल इतने प्राप्त होते हैं और कुल मिलाकर 20% का लाभ प्राप्त होता है। यदि उसने पूरी 50 केजी शक्कर बिना किसी छूट के मूल्य पर बेची होती तो उसका लाभ बताना था। अब इसको देखो, ये तो मुझे ऐसा लगता है कोई भड़का हुआ किसी का पति होगा, उससे बोला गया होगा इतना सब कुछ करना, उसने गुस्से में सवाल बना दिया है <laughs> यही लग रहा है। अब यहाँ पर क्या है देखो, इस सवाल को एक बार में पढ़ने से समझ में नहीं आएगा, एक बार पढ़ोगे दोबारा में धीरे से फिर से पढ़ना पड़ेगा तभी चीजें समझ में आएंगी कि ये कह क्या रहा है। तो ये सवाल इसलिए ये हो गया लेंदी। अब ये थी, मान लो 50 केजी लाया, उसने 5 केजी तो पैक कर ली, बचा कितना 45 केजी, उसमें से 15 केजी एक जगह बेची उसने, समझना बात को। फिर उसके बाद 10 केजी एक जगह बेची, फिर उसके बाद कह रहा था कि बची हुई, शेष बची हुई के लिए कह रहा था, तो 15 और 10 25 यानी कि 20 बची हुई एक जगह बेची। अब यहाँ पर हमने मान लिया कि इसका पूरा मूल्य एक्स रुपए के हिसाब से था, तो यहाँ पर अगर एक्स के इसके हिसाब से बेचती तब तो कोई बात ही नहीं है, ये मूल्य हमने बनाया था। तो ये तो 15 केजी उसने तय मूल्य पर ही बेच दी, उसके बाद उसने 10% छूट दे दी, यानी कि ये 90% में बेच दिया, और उसके बाद उसने यहाँ पर अतिरिक्त छूट दे दी, यानी कि यहाँ पर अगर हम लिखते तो 90 की तो छूट मिली ही मिली, 25% की और छूट मिल गई, यानी कि 25 तिया 75, 25 चौकू 100, इतने में चीज और बेची गई। अब आप बात समझ गए होंगे क्या करना है। अब इनको यहाँ से कैलकुलेशन करके सबको जोड़ना था, तो ये दो जीरो यहाँ से चले गए, दो दूनी चार हो गया। इन सबको हमें क्या करना, जोड़ना है। तो इधर करेंगे 15 दूनी 30 हो गया, इधर 9 दूनी 18 हो गया, प्लस का कर देंगे तो 9 तिया 27, एक्स पूरे का बटे में कर लेंगे 2, ये पूरे में ये हो गया। तो इधर करेंगे 8 7 15 की 5, हासिल लगा 1 हो गया, 4 1 5 और 2 7 हो गया, 75 एक्स बटे में 2। इसका मान कितना दिया था, 1875 दिया था, यानी कि हम एक्स बराबर अगर लिखते तो 1875 बटे में 75 गुणे में 2, ये तो आ गया जो मूल्य हमने माना था। अब यहाँ से एक चीज समझो, उसने ये कहा है कि ये जो पैसा निकला है ना पूरा का पूरा, उसमें क्या हुआ है कि 20% का लाभ हुआ है, यानी कि अगर हम 120 बराबर ये लिख दें 1875 और 100 बराबर निकाल लें तो ये क्या आ गया, कॉस्ट प्राइस आ गया। अब यहाँ पर अगर सेलिंग प्राइस हम लिखते तो 50 का था और एक्स का मान कितना हो गया, इतना हो गया, यानी कि 1875।
बटे में पचहत्तर गुणे में दो हो गया। ये क्या हो गया, सेलिंग प्राइस हो गया। इसी का हमें रेशियो बनाकर इसको सॉल्व करके हमें आंसर निकालना था, हमारा आंसर आ जाता। तो अठारह सौ पचहत्तर ये चला गया, यहाँ पर पचास ये था और पचहत्तर पच्चीस दूनी पचास कर लो, पच्चीस दूनी पचहत्तर कर लो, इधर करेंगे तीन चौकू बारह हो गया, जीरो से जीरो चला गया, इधर करेंगे दो दूनी चार, चार चौकू सोलह, इधर कर दो दस, यहाँ से प्रॉफिट छः का हुआ, बटे में दस गुणे में सौ, यानी कि आंसर आ गया साठ परसेंट। तो ये लेंदी था थोड़ा, क्या ही कर सकते हैं। चलो फिर अगला सवाल। एक टाइपिस्ट के वेतन में पहले बीस परसेंट की वृद्धि की गई, फिर पाँच परसेंट की कमी, तो वर्तमान में इतने मिलते हैं तो उसका मूल वेतन तो सत्रह सौ और बीस परसेंट की वृद्धि तो एक सौ बीस, पाँच की कमी पचानवे, गुणे में सौ, गुणे में सौ, ठीक है। उन्नीस पना पचानवे, उन्नीस ने में एक सौ इकहत्तर हो गया, बारह पंजे साठ हो गया, पंद्रह छक्का नब्बे, कहीं पंद्रह लिखा दिख रहा है आंसर। चलो फिर ये शिफ्ट आपकी समाप्त हो गई। अब इसमें मैं कुछ कर नहीं सकता, तो मैंने पूरी मेहनत से पैंतालीस के पैंतालीस क्वेश्चन रिकॉर्ड किए थे। मैं ये चाहता तो आज का दिन आपका गैप भी कर सकता, लेकिन मैंने गैप इसलिए नहीं किया कि कुछ ना कुछ तो मिल ही जाए, ठीक है। तो ये आपके पंद्रह क्वेश्चन रहे, अच्छे क्वेश्चन थे, इनको अच्छे से कीजिएगा। चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।